Hi guys, I hope you are doing great. हम लोग बात करें हमारे daily current affair सेशन की, जो सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है हमारे दोनों चैनल्स पिनेकल और फ्रंटियर आईएएस पर। आज की तारीख है 2 April 2022। हमारे दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स फ्रंटियर आईएएस और S S G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि वर्ल्ड बायपोलर डे कब मनाया जाता है। करेक्ट आंसर था इसका 30 मार्च। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि BBC Indian sports women of the year का पुरस्कार किसने जीता है। करेक्ट आंसर था इसका मीराबाई चानू। स्टार्ट करेंगे, फर्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, वार्षिक रूप से आयोजित वरुण नौसैनिक अभ्यास किन दो देशों के बीच आयोजित किया जाता है? करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी, भारत और फ्रांस। डिटेल्स देख लो। तो भारतीय फ्रांसीसी नौसेनाएं अरब सागर में वरुण अभ्यास कर रही है। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, यह अभ्यास का 20वां संस्करण है और 30 मार्च से 3 अप्रैल तक आयोजित किया जा रहा है। ये पॉइंट हमने प्रीवियस सेशन में डिस्कस किया था। यह अभ्यास हिंद महासागर नौसेना संगोष्ठी आयोन्स के तहत आयोजित बहुराष्ट्रीय अभ्यास के ठीक बाद आयोजित किया जा रहा है। आयोन समुद्री अभ्यास 2022 का पहला संस्करण 26 से 30 मार्च तक गोवा और अरब सागर में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, उत्कल दिवस या उड़ीसा दिवस कब मनाया जाता है? करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी, 1 April. डिटेल्स देख लो। तो उत्कल दिवस या उड़ीसा दिवस हर साल 1 अप्रैल को मनाया जाता है। यह दिन राज्य के लिए एक अलग पहचान प्राप्त करने के संघर्ष की याद में मनाया जाता है, जो कभी सम्राट अशोक द्वारा शासित 1 April 1936 को ओडिशा भाषा के आधार पर भारत का पहला स्वतंत्र राज्य बना। 9 नवंबर 2010 को भारत की संसद ने उड़ीसा का नाम बदलकर ओडिशा कर दिया, उड़िया भाषा का नाम बदलकर ओडिया कर दिया। ये दोनों पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ओडिशा की पहली राजधानी कटक थी, जबकि वर्तमान राजधानी शहर भुवनेश्वर है। बात करें यहाँ पर उड़ीसा की, तो इसके वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है सन टेम्पल कोणार्क, डैम्स और रिवर्स में आता है Hirakud dam Mahanadi, Indravati dam Indravati. National parks में आता है Bhitarkanika national park, Simlipal national park. Famous lake में आता है चिलिका लेक। ओडिशा की कैपिटल है भुवनेश्वर, गवर्नर है गणेशी लाल, चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, कौन सा देश जंगली जानवरों को कानूनी अधिकार देने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर इसका option number D, Ecuador. Details देख लो। तो दक्षिण अमेरिकी देश इक्वाडोर जंगली जानवरों को कानूनी अधिकार देने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है।
देश की सर्वोच्च अदालत ने उस मामले के पक्ष में फैसला सुनाया है जो एक बंदर पर केंद्रित था, जिसे उसके घर से एक चिड़ियाघर में ले जाया गया था, जहां उसकी एक हफ्ते बाद ही मृत्यु हो गई थी। बात करें यहाँ पर इक्वाडोर की, तो इसकी कैपिटल है क्वेतो, करेंसी है यूएस डॉलर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने raising and accelerating MSME performance RAMP कार्यक्रम को मंजूरी दी है। रैंप किस वैश्विक संस्थान द्वारा समर्थित है? करेक्ट आंसर है इसका option number B, World Bank. Details देख लो। तो केंद्रीय मंत्रिमंडल ने रैंप कार्यक्रम को मंजूरी दे दी है जो विश्व बैंक द्वारा समर्थित है। इसके लिए कुल वित्तीय परिव्यय 6062.45 करोड़ रुपए यानी 808 मिलियन अमेरिकी डॉलर है। इस अमाउंट को दो पार्ट्स में बाइफरकेट किया है। वर्ल्ड बैंक इस कार्यक्रम के लिए 3750 करोड़ रुपए यानी 500 मिलियन अमेरिकी डॉलर का ऋण प्रदान करेगा और शेष 2312.45 करोड़ रुपए यानी 308 मिलियन अमेरिकी डॉलर केंद्र सरकार द्वारा वित्त पोषित किया जा रहा है। सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय के विभिन्न कोविड 19 के रिकवरी हस्तक्षेप का समर्थन करते हुए रैंप एक विश्व बैंक सहायता प्राप्त केंद्रीय क्षेत्र की योजना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, स्फूर्ति प्रदाता श्री सौम्या नामक पुस्तक किसने लिखी है? करेक्ट आंसर है इसका option number C, Shyam Prasad. Details देख लो। तो उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने श्याम प्रसाद द्वारा लिखित स्फूर्ति प्रदाता श्री सौम्या नामक पुस्तक का विमोचन किया। यह पुस्तक आंध्र प्रदेश के एक सामाजिक कार्यकर्ता स्वर्गीय श्री सोमपल्ली सौम्या की जीवन कहानी पर आधारित है। उन्होंने युवाओं को समाज कल्याण के लिए अपना जीवन समर्पित करने के लिए प्रेरित किया। उन्होंने 1948 के सत्याग्रह में भाग लिया था और वे राष्ट्रीय सेवा संघ यानी आरएसएस पर प्रतिबंध के खिलाफ थे और उसी के लिए उन्हें जेल भी हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा देश पूर्वी अफ्रीका समुदाय का सातवां सदस्य बन गया है? करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी, कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य। डिटेल्स देख लो। तो कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य पूर्वी अफ्रीका समुदाय का सातवां सदस्य बन गया है। समुदाय के अन्य सदस्य बुरुंडी, केनिया, रवांडा, दक्षिण सूडान, तंजानिया और युगांडा है। डीआरसी पूर्वी अफ्रीका समुदाय का सबसे बड़ा और सबसे अधिक आबादी वाला सदस्य है। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। डीआरसी के शामिल होने से पहले इस क्षेत्र की जीडीपी 193 बिलियन डॉलर से बढ़कर 240 बिलियन डॉलर हो जाएगी। बात करें यहाँ पर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो की, तो इसकी कैपिटल है किंशासा, करेंसी है कॉन्गोलीज फ्रैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश की सरकार ने अपने बिजनेस ब्लास्टर्स कार्यक्रम की पहुंच निजी स्कूलों तक बढ़ाने की घोषणा की है? करेक्ट आंसर है इसका option number D, Delhi. Details देख लो। तो दिल्ली सरकार ने अपने बिजनेस ब्लास्टर्स कार्यक्रम को दिल्ली के निजी स्कूलों तक बढ़ाने की घोषणा की है।
बिजनेस ब्लास्टर्स प्रोग्राम को 2021 में लॉन्च किया गया था। इस कार्यक्रम के तहत कक्षा 11 और 12 में पढ़ने वाले छात्रों को सलाह दी जाती है और फिर उन्हें 2000 रुपए की वित्तीय पूंजी सीड मनी के रूप में प्रदान की जाती है ताकि उनके व्यवसायिक विचारों को वित्त पोषित किया जा सके। यह कार्यक्रम उद्यमी मानसिकता पाठ्यक्रम का एक हिस्सा है जो दिल्ली सरकार द्वारा हाई स्कूल के छात्रों के लिए विकसित किया गया है। दिल्ली के सरकारी स्कूल के छात्रों ने इस कार्यक्रम की शुरुआत के बाद से लगभग 52,000 व्यवसायिक विचार विकसित किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, जल जीवन मिशन के तहत 2022-23 के लिए कितने राज्यों ने निष्पादन प्रोत्साहन अनुदान that is performance incentive grant के लिए अर्हता प्राप्त की है? करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी 6। डिटेल्स देख लो। तो सबसे पहले वो 6 स्टेट्स हैं, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, सिक्किम, त्रिपुरा और हिमाचल प्रदेश ने जल जीवन मिशन के तहत वित्त पोषित 2022-23 हेतु परफॉर्मेंस इंसेंटिव ग्रांट के लिए ग्रांट प्राप्त कर लिया है। इस अनुदान के प्रावधान ने राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों के बीच एक स्वस्थ प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा दिया है, जो इस मिशन के तहत त्वरित कार्यान्वयन तथा सुनिश्चित जल आपूर्ति में सहायक साबित होगी। इस मिशन का उद्देश्य वर्ष 2024 तक प्रत्येक ग्रामीण घर में घरेलू नल जल कनेक्शन उपलब्ध कराना है। 15 अगस्त 2019 को जल जीवन मिशन की घोषणा के बाद से अब तक 6.10 करोड़ से अधिक घरों को नल जल कनेक्शन उपलब्ध कराया जा चुका है। वित्त वर्ष 2022-23 के लिए जल जीवन मिशन का बजट बढ़ाकर 60,000 करोड़ रुपए कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सरकार द्वारा संचालित 4 फिल्म और मीडिया इकाइयों का राष्ट्रीय फिल्म विकास निगम एनएफडीसी में विलय हो गया है। एनएफडीसी की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए 1975। डिटेल्स देख लो। तो 4 फिल्म मीडिया इकाइयों, फिल्म प्रभाग, फिल्म समारोह निदेशालय, भारत के राष्ट्रीय फिल्म अभिलेखागार और बाल फिल्म सोसाइटी भारत यानी film divisions, directorate of film festivals, national film archives of India और चिल्ड्रंस फिल्म सोसाइटी इंडिया का राष्ट्रीय फिल्म विकास निगम एनएफडीसी में विलय कर दिया गया है। ये डिसीजन केंद्रीय कैबिनेट ने दिसंबर 2020 में लिया था। आदेशों के अनुसार डॉक्यूमेंट्रीज के निर्माण का कार्य जो पहले फिल्म प्रभाग द्वारा किया जाता था, 1 अप्रैल से पूरी तरह से एनएफडीसी को स्थानांतरित कर दिया गया है। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। एनएफडीसी सूचना और प्रसारण मंत्रालय के तहत काम करने वाला एक सार्वजनिक क्षेत्र का उपक्रम है। इसकी स्थापना 1975 में हुई थी। लास्ट क्वेश्चन देख लो आज के सेशन के लिए।
आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास ने किस शहर में भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड की वर्णिका इंक निर्माण इकाई का उद्घाटन किया? करेक्ट आंसर है इसका option number D, Mysore. Details देख लो। तो आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास ने मैसूर में भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड की वर्णिका इंक निर्माण इकाई का उद्घाटन किया। वर्णिका इंक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट की वार्षिक स्याही निर्माण क्षमता 1500 मीट्रिक टन है। यह बैंक नोटों की छपाई की लागत को कम करने और बैंक नोट स्याही उत्पादन में आत्मनिर्भरता सुनिश्चित करने में मदद करेगा। यह प्राइवेट लिमिटेड भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई की स्वामित्व वाली सहायक कंपनी है। इसकी स्थापना 1995 में हुई थी। ब्रीफली डिस्कस कर लेते हैं आज के सेशन की समरी। तो वरुण नेवल एक्सरसाइज इंडिया और फ्रांस के बीच आयोजित किया जाता है। उत्कल दिवस या उड़ीसा दिवस 1 April को मनाया जाता है। वाइल्ड एनिमल्स को लीगल राइट्स देने वाला फर्स्ट कंट्री बना है Ecuador. Raising and accelerating MSME performance programme World Bank द्वारा सपोर्टेड है। सपूर्ति प्रदाता श्री सौम्या बुक श्याम प्रसाद ने लिखी है। ईस्ट अफ्रीका कम्युनिटीज का सेवेंथ मेंबर बना है Democratic Republic of Congo. Delhi government business blasters programme में प्राइवेट स्कूल्स को इंक्लूड करेगा। जल जीवन मिशन के तहत 2022-23 के लिए परफॉर्मेंस इंसेंटिव ग्रांट्स के लिए सिक्स स्टेट्स ने क्वालिफाई किया। नेशनल फिल्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन 1975 में स्थापित किया गया था और आरबीआई के वर्णिका इंक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट का उद्घाटन मैसूर में किया गया। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, राजस्थान स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने 14 April 2022 को विनय समरस्य योजना शुरू करने की घोषणा की है? दोनों क्वेश्चंस हमारे प्रीवियस सेशन से हैं। इनके आंसर नहीं आएगा तो उनको चेक कर लेना। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much. I see you in my next session.